हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका GuruNEETi JEE के सेकंड लेक्चर में। और सेकंड टॉपिक जैसा आपको नजर आ रहा है General Organic Chemistry. हमने General Organic Chemistry को दो पार्टों में डिवाइडेड किया है। एक जनरल ऑर्गेनिक फर्स्ट जिसमें basic inductive effect, resonance, hyperconjugation and their application. Second में हम रिएक्शन से रिगार्डिंग और इनके एप्लीकेशन थोड़े डिटेल से स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट जो टॉपिक था नोमेनक्लेचर आइसोमेरिज्म, उसको आपने एंजॉय किया होगा। सेकंड को हम स्टार्ट करते हैं। जैसा आप जानते हैं, myself R C Deviwal, chemistry faculty, और मेरे साथ है नदीम सर। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। जी sir,
Identify the correct acidic strength order in the following compound. तो आप जानते हो कि एसिडिक स्ट्रेंथ में क्या होता है, कंजुगेट एसिड कंजुगेट बेस की क्या देख लेते हैं, स्टेबिलिटी देख लेते हैं। More stable the conjugate base, more is the acidic behaviour
मतलब यह है कहने का कि अगर किसी भी कंपाउंड में एसिडिक नेचर अगर आपको देखना है तो सबसे पहले आपको यह देखना है कि वो कंपाउंड एसिडिटी शो कहां से करेगा। मतलब एसिडिटी देखने के लिए एक सीधा सा हम पॉइंट पकड़ें तो सबसे पहले आप देखें पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड। बॉन्ड की पोलैरिटी देखें, जितना ज्यादा पोलर बॉन्ड होगा वहां से H plus release होने के चांस उतने ही ज्यादा होंगे। जैसे कार्बन हाइड्रोजन है, कार्बन हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन है और ये हेलोजन हाइड्रोजन है। तो इधर से इधर जा रहा हूं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बढ़ रहा है, बॉन्ड में पोलैरिटी नेचर बढ़ रहा है, मतलब इस H plus के निकलने के चांस ज्यादा हो रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम ये देखते हैं कि पोलैरिटी, तो पोलैरिटी की बात करूं तो यहां N H bond से एसिडिटी शो होगी। इसमें भी N H bond है, इसमें भी N H bond है, इसमें भी N H bond है, बट इसमें दो N H है, तो ये कहां से एसिडिटी शो करेगा वो डिपेंड किस पे करेगा, स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस। तो एक सीधा सा कंसेप्ट, सबसे पहले आपको क्या देखनी है, बॉन्ड की पोलैरिटी देखनी है। सेकंड आपको देखना है कि अगर बॉन्ड की पोलैरिटी सेम है तो जैसे इसमें भी N H है, इसमें भी N H है, इसमें भी N H है, मतलब नेचर ऑफ हाइड्रोजन इन तीनों ही केस में क्या है, सेम है। उसके बाद हम देखते हैं कि stability of conjugated base, C B का मतलब यहां कॉन्जुगेटेड बेस है। जैसे जैसे कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी बढ़ती है, कॉन्जुगेटेड एसिड की एसिडिटी बढ़ती है। कैसे देखना है, H plus वहां से रिमूव करना है और उसके बाद जो नेगेटिव चार्ज आएगा, जो कॉन्जुगेटेड बेस बनेगा, उस कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी चेक करनी है।
करनी है।
जी सर, तो देखिए जैसे इसमें फर्स्ट में हम करते हैं, यहां से ये H गया तो नेगेटिव चार्ज यहां आ गया, यहां से H गया तो नेगेटिव चार्ज यहां आ गया, यहां से H गया तो यहां नेगेटिव चार्ज आ गया।
Yes sir.
अब इस नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी देखनी है। भाई नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा स्टेबल होगा, H plus वहां वहां से उतनी ही जल्दी रिलीज होगा।
तो फर्स्ट की बात करूं तो ये नेगेटिव चार्ज इस ऑक्सीजन के साथ क्या दिखा रहा है, रेजोनेंस दिखा रहा है, मतलब। और सेकंड ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस शो कर रहा है, मतलब फर्स्ट के कंपैरिजन में सेकंड में नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल है, वो दो के साथ डीलोकलाइज हो रहा है। अगर मैं थर्ड में बात करूं तो भी ये दोनों के ही साथ डीलोकलाइज हो रहा है, बट इसमें थोड़ा सा इसके रेजोनेंस में डिस्टर्बेंस हुआ है, क्योंकि इस नाइट्रोजन के लोन पेयर जब इस ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस शो करेंगे तो इस नेगेटिव चार्ज के रेजोनेंस होने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। तो ऐसे समझे हम इसको कि ये सी ओ ग्रुप जो है ना, इस नेगेटिव चार्ज को हंड्रेड परसेंट स्टेबलाइज कर रहा है बाय रेजोनेंस। इसमें हंड्रेड परसेंट ये सी ओ भी कर रहा है, हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्व हो रहा है, और ये भी हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्व हो रहा है, मतलब नेगेटिव चार्ज दोनों तरफ से स्टेबल हो रहा है। इसमें ये वाला हंड्रेड परसेंट हो रहा है, बट इधर से केवल फिफ्टी परसेंट ही इस नेगेटिव चार्ज को हिस्से आएगा, फिफ्टी परसेंट तो नाइट्रोजन के लोन पे ले जाएंगे। तो इसमें नेगेटिव चार्ज की स्टेबलाइज होने का परसेंटेज कितना है, इसमें कितना है, इसमें कितना है, तो हम ये देख पा रहे हैं कि सेकंड मोस्ट स्टेबल है। इसका मतलब एसिडिक भी सबसे ज्यादा कौन होगा, सेकंड। तो सेकंड मोस्ट स्टेबल है, उसके बाद थर्ड है और उसके बाद फर्स्ट है। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करते हैं तो ऐसा ऑप्शन आता है सेकंड में, तो सेकंड is correct answer. तो कंक्लूड कर देता हूं दो लाइन से। सबसे पहले बॉन्ड की पोलरिटी देखें, उसके बाद कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो एसिडिटी बढ़ेगी। ठीक है, second question,
next
next question देखें।
इसमें देखो दिया हुआ है the correct order of resonance energy. आप जानते हो रेजोनेंस एनर्जी जितना ज्यादा होता है स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होती है। तो इसमें अगर देखो ये वाला तो क्या हो जाएगा, एरोमेटिक, ठीक है। ये कंपाउंड क्या है, एंटी एरोमेटिक। ये भी, अब इसमें देखो ये बड़ा अच्छा है, इसमें देखो रेजोनेंस तो है ही, ऐसी बात नहीं है। इस वाले में क्या आती है, होमो एरोमेटिसिटी। होमो एरोमेटिसिटी का मतलब है ये कुछ इस तरह से हम्म
मतलब हम इसको ये बोलें कि सबसे पहले बच्चों को ये बताएं कि रेजोनेंस एनर्जी अगर चेक करना है तो उसके लिए उसको तीन कंसेप्ट सबसे पहले देखना है कि एरोमेटिक कंपाउंड की रेजोनेंस एनर्जी सबसे ज्यादा होती है, मोस्ट स्टेबल तो एरोमेटिक कंपाउंड की रेजोनेंस एनर्जी सबसे ज्यादा होती है, जहां जितनी ज्यादा रेजोनेंस एनर्जी उस कंपाउंड की स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा।
हम्म सबसे ज्यादा होती है, सही बात है, तो उतनी ज्यादा।
एरोमेटिक के बाद आता है नॉन एरोमेटिक कंसेप्ट और उसके बाद anti aromatic.
उसके बाद एंटी anti arrow
Anti aromatic compound least stable होता है, उसकी रेजोनेंस एनर्जी मिनिमम होती है। मीनिंग कहने का यह है कि इस कंपाउंड की मिनिमम रेजोनेंस एनर्जी होगी। रीजन यह है कि इसमें four and pi d electron delocalise हो रहे हैं, जो कि एंटी एरोमेटिसिटी का कंसेप्ट है। तो ये तो लीस्ट वाला है। अब अगर मैं बात करूं तो ये एस पी थ्री है, ये एस पी थ्री है, तो ये भी नॉन एरोमेटिक कंपाउंड हुआ, ये भी नॉन एरोमेटिक कंपाउंड हुआ, ये कंपाउंड हुआ एरोमेटिक।
एरोमेटिक।
तो इसका मतलब मोस्ट रेजोनेटिंग रेजोनेंस एनर्जी जो होगी वो सेकंड की होगी।
अब फिर ये देखते हैं कि अगर नॉन एरोमेटिक है तो जहां जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा उतनी ही ज्यादा रेजोनेंस एनर्जी।
उतना ही ज्यादा एनर्जी होगी,
तो इसमें भी तीन पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो रहे हैं, इसमें भी तीन पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो रहे हैं, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो डिलोकलाइज सेम हुआ, बट इस ये कंपाउंड ना थोड़ा सा एबनॉर्मल है, abnormal behaviour show करता है, क्योंकि ये होमो एरोमेटिसिटी जो सर ने बताया वो ये कंपाउंड होमो एरोमेटिसिटी शो करता है, मतलब इसमें थोड़े बहुत एरोमेटिसिटी वाले करेक्टर होते हैं।
सही बात है जी, बिल्कुल। Abnormal type एरोमेटिक कैरेक्टर होता है,
वो क्यों होते हैं? क्योंकि हम किसी भी कंपाउंड का बेसिकली अगर डीप में कंसेप्ट हम देखें तो ये होता है कि कोई भी कंपाउंड हंड्रेड परसेंट एरोमेटिक नहीं होता, हो सकता है उसमें इलेक्ट्रॉन पार्शियली डिलोकलाइज हो रहा।
पार्शियली
तो इसमें भी ये कंपाउंड है ना, ये थोड़ा सा इस वे का कंपाउंड है, तो इसको अगर मैं ऐसे दिखा दूं तो यहां ये पाई इलेक्ट्रॉन है ना, ये यहां से यहां ये सिस्टम है ना, ये वाला पार्ट तो नॉन प्लेनर हो जाता है और ये सिस्टम प्लेनर होके इसमें ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज होना स्टार्ट कर देते हैं, जिसमें इसमें एरोमेटिसिटी के करेक्टर आ जाते हैं, जिसको सर ने बोला है होमो एरोमेटिसिटी।
एरोमेटिक।
तो इसका मतलब मोस्ट रेजोनेटिंग रेजोनेंस एनर्जी तो सेकंड में हुई, लास्ट हो गया फोर्थ,
लास्ट हो गया फोर। अब इन दोनों में कंपेयर किया जाए तो थोड़ी सी एरोमेटिसिटी तो इसमें है ही, तो वन is, हाँ।
तो फर्स्ट और उसके बाद थर्ड। ऐसा ऑप्शन चेक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन अपने पास सेकंड मोस्ट, फिर फर्स्ट, और ऐसा ऑप्शन आएगा अपने पास थर्ड में, तो थर्ड is correct answer.
एक एक मैं एक एग्जांपल इसमें, जैसे अपन जानते हैं ये वाला कि सभी जानते हैं कि ये कंपाउंड क्या होता है, नॉन प्लेनर होता है।
Ji sir, ji सर,
वैसे तो ये नॉन एरोमेटिक है, बट आप जानते हो in the presence of H two S O four, H two S O four, ये इसी का एग्जाम्पल एक तरह से है। तो H two S O four H plus डालोगे तो पहले क्या होगा, acid base nucleo acid base type का कुछ रिएक्शन हो जाएगा।
ji sir.
तो कुछ इस तरह का कुछ इस तरह का कंपाउंड देखने से तो लग रहा है, ऐसे कुछ हो जाएगा। देखिए ये आ गया प्लस यहाँ पे और ये आ गया H, इस तरह का। बट ये एक्चुअली ये अपने आप को किस तरह से ओरिएंट कर लेता है, जैसा कि हम लोगों ने अभी इसमें पढ़ा है। ये वाला देखो एस पी थ्री है ना, ये आउट ऑफ the क्या हो जाता है, प्लेन,
हम्म हाँ, ये आउट ऑफ the plane हो जाता है और, और इसमें एरोमेटिसिटी आ जाती है इसी तरह से।
ये बिल्कुल इसी तरह से। तो ये ना, वैसे तो ये नॉन एरोमेटिक है, but in the presence of H two S O four it gets some aromatic character that is called as homoaromaticity.
मतलब ये है कि कंपाउंड अगर पूछे कि कैसा है तो आपको नॉन एरोमेटिक पूछना है, बट हमें तो किसी से कंपैरिजन करना है ना, तो कंपैरिजन करेंगे तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स क्या है वो हमें कंसीडर करने पड़ेंगे, ठीक है।
हम्म हम्म करने पड़ेंगे बिल्कुल।
तो
कंपेयर कर रहे हैं तो कुछ एक्स्ट्रा फीचर तो कम करते ही हैं।
तो आंसर इसका जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट, Which of the following has incorrect direction of inductive.
Direction of inductive effect.
तो अब आप जानते हो कि प्लस आई अगर है तो अगर प्लस आई जिसका इफेक्ट है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो उसके उससे दूर जाएगा डायरेक्शन, और माइनस आई जिसका इफेक्ट है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करता है, तो उसकी तरफ डायरेक्शन होना चाहिए। क्यों सर?
जी, ये सीधा सा कंसेप्ट है कि मान लो ए और बी के बीच बॉन्ड है। अच्छा, इंडक्टिव इफेक्ट पहले तो क्या है, पहले ये बताते हैं कि इंडक्टिव इफेक्ट क्या है।
बिल्कुल,
सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डिस्प्लेसमेंट, सिग्मा इलेक्ट्रॉन का डिस्प्लेसमेंट मतलब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ सिग्मा इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस्ड हो जाते हैं।
यस,
इस बॉन्ड के ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, तो यहां पे अगर मैं बोलूं कि बी की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ए की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी से ज्यादा है, तो ये जो है ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट हो जाएंगे, बी की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे।
शिफ्ट हो जाएगा,
और यदि अपोजिट हो गया, ए की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बी की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी से ज्यादा है, तो ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन ए की तरफ क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा।
बिल्कुल,
तो इसका मतलब इन सिग्मा इलेक्ट्रॉन को बी ने क्या कर लिया, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया। तो इसने अट्रैक्ट कर लिया तो इसका तो लगने लग गया माइनस आई, और इसने डोनेट कर दिया तो इसका लग गया प्लस आई।
minus I plus I
ध्यान दें, जिस जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसका लगा है प्लस आई, और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है उसका लग रहा है माइनस आई।
minus I
इसमें मैंने अपोजिट कर दिया तो यहां बी का प्लस आई लगना स्टार्ट हो जाएगा, ये डायरेक्शन है क्योंकि शिफ्ट उधर हुए हैं, ए अट्रैक्ट करने लग गया, इसका माइनस आई। तो एक सिंपल सा कंसेप्ट कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का माइनस आई लगेगा, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव का प्लस आई लगेगा।
plus I,
जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में है सी एच थ्री क्या है, एस पी थ्री, और ये रिंग क्या है, एस पी टू। तो इसका मतलब S P two electron withdraw करेगा क्योंकि S P two more electronegative है एस पी थ्री से, तो एस पी टू विड्रॉ करेगा तो देखो डायरेक्शन नीचे की तरफ आ गई। और यहां भी ये एस पी थ्री है, एस पी टू विड्रॉ करेगा तो इधर डायरेक्शन है, इसकी इधर डायरेक्शन है, तो फर्स्ट की डायरेक्शन तो सही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
सेकंड,
नेक्स्ट वाला में देखिए, जैसे यहाँ पे कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है तो oxygen is more electronegative than carbon, तो अगर ये
हाँ ये बोल सकते हैं कि ये भी एस पी टू हो गया।
ये भी एस पी टू हो गया और ये वाला क्या है एस पी थ्री, ऐसे भी कह सकते हो, तो it is more electronegative than this, so इसका क्या होगा माइनस आई इफेक्ट, तो ये अपनी तरफ विड्रॉ करेगा इलेक्ट्रॉन को, इसलिए डायरेक्शन ये भी क्या है करेक्ट है,
अरे यार सीधा सा कंसेप्ट है ना, जिस जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना वो खींचेगा तो ये डायरेक्शन लगेगी, और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना वो देगा, डोनेट करेगा तो ये डायरेक्शन लगेगी।
वो खींचेगा बस, बिल्कुल बस,
तो ये खींच रहा है ना, सही है। एक इसकी बात करें तो इसका प्लस आई लगता है क्योंकि यहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है कार्बन पे, इसलिए इसका प्लस आई लगना स्टार्ट हो गया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
ये पता होगा आपने पढ़ाया होगा आपने, और नहीं पढ़ाया तो ये देख ले, सी ओ माइनस का प्लस आई इफेक्ट लगता है, तो इसका प्लस आई लग रहा है, ये विड्रॉ कर रहा है, तो ये भी सही है,
बिल्कुल। इसी प्रकार से जैसे O का O का तो O जैसे H है तो इसका तो माइनस आई लगेगा, लेकिन इसी के साथ साथ आप सभी ने पढ़ा होगा O negative, क्योंकि ये क्या हो गया इलेक्ट्रॉन डेंस हो गया, तो अब इसका क्या लगने लगता है प्लस आई इफेक्ट, सेम उसी तरह से ये
प्लस आई मतलब नेगेटिव चार्ज बढ़ता है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती, होती जाती है।
होती जाती है।
इसमें बात करें तो ये C O S P two है, तो ये विड्रॉ करना चाहिए, मतलब ये डायरेक्शन ऐसे होनी चाहिए थी, जबकि ये तो सी एच टू को डोनेट कर रहा है, ऐसा नहीं होगा, गलत डायरेक्शन है इसमें।
इसका यस
इसमें करेक्ट डायरेक्शन ये वाली होगी, C H three C H two C O C H two C H three, तो ये एस पी थ्री है, ये एस पी थ्री है, ये डोनेट करे करेगा किसको, सी ओ के, ऐसा डायरेक्शन यहाँ है नहीं, तो ये गलत डायरेक्शन हुआ।
बिल्कुल
सिंपल इजी सा क्वेश्चन, इंडक्टिव फैक्ट, मतलब एकदम जनरल बेसिक क्वेश्चन था।
ठीक है, चलिए fourth,
ओके, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा four। Next,
correct order of stability in the following. तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में आप क्या देखते हो, सबसे आप जब चार्ज अगर है तो आप क्या देखते हैं कि उसका ऑक्टेट क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए। अगर ऑक्टेट कंप्लीट है तो उसके बाद क्या देख लेते हैं कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर क्या होना चाहिए, negative charge, then opposite charge close to each other.
negative charge होना चाहिए, सही है।
तो पहले सबसे पहले देखते हैं कि किनमें ऑक्टेट कंप्लीट है। देखो अच्छे इसमें, अच्छा इसमें देखो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसमें इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। अब इन दोनों की मैं बात करूं तो इन दोनों में चूंकि ऑक्टेट कंप्लीट है तो फिर उसके बाद क्या देखेंगे हम, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर नेगेटिव चार्ज, वो कहां चला गया हमारा, सेकंड में चला गया। इसमें N पे नेगेटिव है जबकि इसमें C पे नेगेटिव है, तो आप कह सकते हैं second is more stable than third. अब इसमें भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसमें भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है,
हम्म हम्म सेकंड से ज्यादा तो ये सेकंड तो लेस सिस्टम होगा ना, इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट हुआ नहीं ना।
sorry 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 octet complete यहां से देख लेते हैं।
हाँ
तो first is more stable than third, first is more stable, octet complete, octet complete.
हम्म
यहां पे अब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर N है, यहां पे लेस है, तो first is greater than third. अब देखो ऑक्टेट इनकम्प्लीट, यहां भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट। अब देखो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर क्या होना चाहिए, नेगेटिव चार्ज, वो तो यहां पे है, यहां पर क्या है, पॉजिटिव है, तो आंसर कौन सा चला जाएगा, तो हम कह सकते हैं second is more stable than four. और कुछ सर इसमें अगर आप कुछ हम्म
हाँ, ये आंसर आ गया सर ने, सर ने एकदम सही कंसेप्ट बताया। सर ने वर्बली बोला है, मैं उसको रिटर्न में दे देता हूं। जब भी किसी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी आपको चेक करनी है, बहुत सारे बच्चे इसको लेके पैनिक होते हैं कि ये बहुत गलत हो जाता है, गलत नहीं होगा। मैं आपको एक की पॉइंट देता हूं, उसको उसको पकड़ के रखिएगा। इसको सोल्व करने का तरीका एक सिंपल सा है। देखो जनरली है ना, uncharged species uncharged species more stable होती है कंपेरेटिव टू चार्ज्ड।
जनरली है भाई, लेकिन ये
चार्ज्ड ऑलमोस्ट सभी में होती है, कुछ जगह कहां, कुछ जगह कहां, जैसे मैंने ये लिया, ये वाला ये वाला कंपाउंड लिया, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अगर मैं बनाऊं तो ये इधर से इधर गया, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना ये वाला।
अब क्या हुआ, इसमें भी एरोमेटिसिटी आ गई, इसमें भी एरोमेटिसिटी आ गई, इस कंपैरिजन में first second second more stable हो गई कंपैरेटिव टू फर्स्ट, तो वो कंसेप्ट अप्लाई नहीं हुआ।
बस ठीक,
Generally uncharged species charge species से ज्यादा स्टेबल होती है और ऑलमोस्ट होती है, उन केस में नहीं होती जब सिस्टम में चार्ज से अगर एरोमेटिसिटी आ रही है।
हम्म
इसी कंसेप्ट पे आगे क्वेश्चन आएगा, अभी बता रहा हूं। अगर चार्ज से सिस्टम में एरोमेटिसिटी आ रही है चार्ज आने पे, तो वो चार्ज स्पीसीज ज्यादा स्टेबल होगी।
सही,
फर्स्ट नंबर पे एक पे ये देखना है। सेकंड आप ये देखोगे कि number of covalent bond increase, जैसे जैसे कोवेलेंट बॉन्ड बढ़ेंगे स्टेबिलिटी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी।
भले
और यार ये सिंपल सा है, देखो मैंने इसको थ्योरी में लिख दिया, सर ने इसको उस लैंग्वेज में बोला था कि ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, तो ऑक्टेट कंप्लीट तो तभी होगा ना जब जितने ज्यादा बॉन्ड बनेंगे ऑक्टेट कंप्लीट होना स्टार्ट हो जाएगा।
सही बात,
अगर ये भी सेम आ जाए तो सीधा सा कंसेप्ट है, more electronegative atom bear negative charge. More electronegative पे कौन सा होना चाहिए, नेगेटिव चार्ज, और less electronegative atom bear positive charge.
नेगेटिव positive
फिर तीसरे नंबर पे आपको ये देखना है, अगर number of covalent bond same आ जाए, मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम का ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम का ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए।
होना चाहिए, ऑक्टेट
अगर वो सेम आ जाए ना, उसके बाद आपको मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज देख लो, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पॉजिटिव चार्ज देख लो, ये भी सेम आ जाए तो आपको चेक करना है चार्ज सेपरेशन।
पॉजिटिव चार्ज क्लोज होने चाहिए। हाँ, अपोजिट चार्ज क्या होना चाहिए, क्लोज होनी चाहिए,
चार्ज सेपरेशन मतलब लाइक चार्जेस के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होनी चाहिए, पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में डिस्टेंस ज्यादा होनी चाहिए, नेगेटिव नेगेटिव के बीच में डिस्टेंस ज्यादा होनी चाहिए, और पॉजिटिव नेगेटिव के बीच डिस्टेंस कम होनी चाहिए।
सेपरेशन
अनलाइक चार्जेस है मिनिमम डिस्टेंस और लाइक चार्जेस है मैक्सिमम डिस्टेंस, क्योंकि देखो पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन होगा ना, और अट्रैक्शन होगा तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी। पॉजिटिव पॉजिटिव बीच, नेगेटिव नेगेटिव के बीच में रिपल्सन होगा। अगर नेगेटिव चार्ज के पास लोन पेयर कंटेनिंग कोई स्पीसीज है, ये नेगेटिव चार्ज है और यहां लोन पेयर कंटेनिंग इसके पास है मान लो ये, तो ये भी लेस स्टेबल है क्योंकि यहां भी ये लाइक चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है, नेगेटिव नेगेटिव।
बिल्कुल,
और अगर यहां पे पॉजिटिव है और ये लोन पेयर है ऐसा है, तो ये स्टेबल है क्योंकि पॉजिटिव और ये लोन पेयर किसकी तरह बिहेव कर रहा है, नेगेटिव चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है।
हम्म बिल्कुल। पहले आपको ऐसे देखना है, बाई चांस ऐसा अगर आ जाए बीच में, मतलब आपने सब मिला लिया ऐसे और आपको लगा कि अब ये भी कॉमन हो गया, फिर आप ये कंसेप्ट देख लो लास्ट में
हम्म क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगा। इस सीक्वेंस को फॉलो करें, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी चेक करना आ जाएगी।
सॉल्व, बिल्कुल।
सर ने उस कंसेप्ट से बताया वो भी सही है और ये वाला भी सही है। सर ने वर्बली बोला, मैंने उसको रिप्रेजेंट कर दिया रिटर्न में। अब इस इस कंसेप्ट को जैसे अप्लाई कर लेते हैं अपन वहां पे, तो क्लियर हो जाएगा आपका कंसेप्ट। मैंने बोला सबसे पहले number of covalent bond one two three four, One two three four, one two three four, one two three, least stable, क्योंकि नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड कम है, बाकी सब चार्जेज है।
हम्म
फोर फोर फोर, ये लीस्ट स्टेबल। अब देखो octet complete, octet complete, octet complete, तीनों का ही ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है।
हम्म
इसमें यहां भी तीनों का ही ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है, कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट। अच्छा कोई सोच रहे हैं कैसे ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, तो ऐसे हो गया, देखो ये H, ये H, ये नेगेटिव, ये N, ये पॉजिटिव। एक बता देता हूं, ये ना, तो इसके दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, इसके दो इलेक्ट्रॉन, इसके नेगेटिव चार्ज के दो इलेक्ट्रॉन हो गए क्या, एट इलेक्ट्रॉन। इसमें दो इधर, two two four two six, तो इसके भी एट हो गए क्या, और इसके भी ये लोन पेयर है, इसके भी एट हो गए, तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया ना। तो यहां ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है, यहां ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है, यहां ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ। कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ, क्योंकि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ये नाइट्रोजन और ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, तो इसके पास ओनली और ओनली सिक्स इलेक्ट्रॉन ही है वैलेंस शेल में, तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये सबसे लीस्ट स्टेबल है। फिर यहां ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ तो सबसे लीस्ट स्टेबल तो फोर्थ, उससे ज्यादा स्टेबल है ये वाली, क्योंकि यहां नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड ज्यादा है, तो यहां पे फिर आ जाएगा सेकंड।
हाँ
अब बात करते हैं इसमें और इसमें, तो इसमें हमने बोला यहां अब number of covalent bond same आ गए। अब देखो more electronegative have negative charge, इसमें नेगेटिव चार्ज किस पे, नाइट्रोजन पे, इस पे नेगेटिव चार्ज किस पे, कार्बन पे। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन, नाइट्रोजन, तो फर्स्ट मोर स्टेबल है comparative to third. That's all. Okay, concept बता दिया, ये बता दिया। ओके, अब आगे जो क्वेश्चन आएगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का वो इसी कंसेप्ट पे हम करते रहेंगे। नेक्स्ट जी सर।
सेम इसी तरह का क्वेश्चन है, तो मोस्ट स्टेबल कैनोनिकल स्ट्रक्चर, वही बात है जो अभी हमने डिस्कस किया है।
अच्छा, कैनोनिकल स्ट्रक्चर मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर।
यस,
अच्छा सर, ऐसा भी तो होता ना, most most stable canonical structure या most stable resonating structure more contribute in resonance hybrid, ये ध्यान रखना।
in hybrid. हाँ
तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि which of the following canonical structure contribute more in resonance hybrid.
हम्म hmm
तो सेम क्वेश्चन, मतलब वो आपसे यही स्टेबिलिटी वाला पूछ रहा है, लीस्ट कंट्रीब्यूट करेगी जो लीस्ट स्टेबल होगी।
तो मो हम्म
जी सर,
तो इसमें देखो अब पूछा कि इसकी सबसे मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कौन सी है, तो वही बात है, फिर आप लगा लो, देखो सभी चार्ज्ड हैं पहले तो, उसके बाद जैसा सर ने बताया या हम लगा सकते हैं डायरेक्ट की ऑक्टेट देख लेते हैं। इसमें देखो इसमें इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका भी, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसमें देखो इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका भी है, इसका नहीं है, तो ये तो गया लास्ट में कौन सा, थर्ड।
इसका भी है
मैं ऑर्डर ही बना लेता हूँ फिर, सबसे लास्ट में कौन सा गया, थर्ड।
जी लास्ट में। हाँ हाँ हाँ
अब आप देखो इन दोनों में देखो, इन दोनों में ऑक्टेट कंप्लीट। अब इसमें देखो उसके बाद क्या देखते हैं, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर क्या होना चाहिए, नेगेटिव, यहाँ भी है यहाँ पे भी है, तो ये सब तो अपोजिट चार्ज क्या होने चाहिए, क्लोज।
यहां भी कार्बन पे नेगेटिव, यहां भी कार्बन पे नेगेटिव, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव, हाँ क्लोज इसमें,
अब देखो यहाँ पे अपन ऐसे तो आंसर तो ये यहाँ पे जितना क्लोज ये है उतना ही क्लोज ये, देखो oxygen carbon negative, oxygen carbon negative.
hmm
अब उसके बाद देखो एक बड़ा अच्छा सा इसमें कंसेप्ट आ गया, इसमें देखो ये दोनों रिंग क्या हो रही है, एरोमेटिक हो रही है, है ना।
एरोमेटिक।
अब आप जानते हो कि एरोमेटिसिटी क्या होती है, चीजों को बहुत ज्यादा स्टेबलाइज करती है because of its high resonance energy. तो इन हाँ हम्म
तो ऐसा बोलते हैं सर, एक दे देते हैं कि रिंग अगर आए, रिंग अगर ऑर्गेनिक में चल रही है तो दिमाग में साइड में एक पैरेलल में आपके कंसेप्ट चलना चाहिए एरोमेटिसिटी, क्योंकि वो कहीं भी डिस्टर्ब कर सकती है।
हम्म एरोमेट हाँ कहीं भी डिस्टर्ब कर सकता है।
एरोमेटिसिटी आपके दिमाग में आनी चाहिए। और सीधा सा कंसेप्ट है, देखो यार ये एरोमेटिक हो गया था और ये एंटी एरोमेटिक हो गई थी रिंग, तो एंटी एरोमेटिक तो लीस्ट स्टेबल होगा ही होगा, और वो एरोमेटिक हो गया।
हम्म हम्म बिल्कुल
अब सबसे ज्यादा स्टेबल फर्स्ट, फिर सेकंड एंटी एरोमेटिक, सबसे लीस्ट स्टेबल आंसर आ जाएगा। वन टू थ्री हमें पूछा है most stable first.
most stable first, ठीक है।
Okay okay next जी,
सेम इसी तरह से the most stable resonating structure, most same concept लगाएं।
इस पे वही कंसेप्ट लगाए है ना, हाँ सेम जो कंसेप्ट लगाए। तो देखो इधर थोड़ा सा कलर ले लेते हैं अपन, उनको करते हैं। सबसे पहले नंबर ऑफ कोवेलेंट, पहले चार्ज या अनचार्ज, तो मैं देख रहा हूं कि सभी चार्ज है।
पहले सभी चार्ज हैं, सभी चार्ज pi bonding, हाँ
फिर number of covalent bond one two three four five, number of covalent bond one two three four five six, one two three four five six, यहां पे one two three four five six.
hmm six
तो इसका मतलब लीस्ट स्टेबल तो ये होने वाली है, सबसे लीस्ट स्टेबल ये होने वाली है।
जी
अब इसमें अगर हम देखें ना तो देखो नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज, ऑक्सीजन पे positive charge, more electronegative atom पे पॉजिटिव चार्ज, और देखो फॉर्मल चार्ज स्पीसीज पर जितना ज्यादा होगा ना उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो जाएगी, ठीक है।
सही बात।
तो इसमें अगर देखो आप बोलोगे सर यहां और यहां चार्ज, तो देखो पॉजिटिव नेगेटिव बैलेंस हुआ तो पॉजिटिव एक पॉजिटिव वहां भी एक पॉजिटिव वहां भी है, और इसमें तो इस कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट ही नहीं हुआ।
हम्म
यहां ऑक्टेट सभी एलिमेंट का कंप्लीट है, यहां भी सभी का कंप्लीट है, यहां भी सभी का कंप्लीट है, तो फर्स्ट तो लीस्ट स्टेबल जानी है, नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड कम आ गए तो लीस्ट स्टेबल जानी है।
बिल्कुल
अब इसमें इसमें चार्ज ज्यादा है, इनमें चार्ज कम है, तो फिर सबसे लीस्ट स्टेबल तो अपने पास फर्स्ट है, उसके बाद फोर्थ है।
बिल्कुल कम हम्म
अब इन दोनों में से स्टेबिलिटी की बात करें, more electronegative positive negative charge, oxygen पे पॉजिटिव है, नाइट्रोजन पे पॉजिटिव है, और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पॉजिटिव होना चाहिए।
सही बात
ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन, इसका मतलब मोस्ट स्टेबल कौन, सेकंड।
और उसके बाद थर्ड।
तो इसमें अपन एक बार और सीधा कर दे इसको कि जैसा बताया गया था कि चार्ज तो सारे ही हैं, इसमें देखो इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट नहीं है, बाकी जैसा कहा कि सभी का ऑक्टेट क्या है, कंप्लीट है।
जी सर, हम्म कंप्लीट।
ऑक्टेट कंप्लीट कंप्लीट कंप्लीट, सभी का सबसे लास्ट में चला गया फर्स्ट। उसके बाद क्या है कि हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर क्या होना चाहिए, नेगेटिव। अब देखो यहां पर दो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर पॉजिटिव, यहां एक हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर पॉजिटिव, यहां एक, तो इन तीनों की बात करें तो सबसे कम स्टेबल कौन सा हो जाएगा, फोर। फिर इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं, यहां ऑक्सीजन में पॉजिटिव है और यहां पे नाइट्रोजन में पॉजिटिव है, तो नाइट्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो this is more stable than this. क्यों सर?
हाँ, तो आंसर जाएगा सेकंड। चले नेक्स्ट, चलो next।
चलो नेक्स्ट,
Hmm
the decreasing order of bond length.
तो carbon carbon bond in the following compound, मतलब आपको क्वेश्चन को आप ढंग से पढ़े।
बिल्कुल,
बॉन्ड लेंथ का मुझे पता है कि बच्चे इस बॉन्ड लेंथ के क्वेश्चन को लेके भी बहुत ज्यादा पैनिक होते हैं।
हाँ बिल्कुल,
तो सबसे पहले क्वेश्चन को आप अगर ढंग से रीड करोगे तो उसने कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की बात की है, सिंगल बॉन्ड की बात नहीं की।
हम्म
तो इसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड यहां आया, इसमें यहां आया, इसमें यहां सब में है और इसमें यहां है।
बिल्कुल
अब बॉन्ड लेंथ का ये होता है कि मान लो कि ये कंपाउंड है और दूसरा कंपाउंड है ये वाला, समझना, और एक कंपाउंड है ये वाला, ठीक है, ये तीन कंपाउंड है। एक मैंने बोला आइसोलेटेड एल्कीन, जो डबल बॉन्ड रेजोनेंस में भी नहीं है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी नहीं शो कर रहा, ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर रहा है, ये रेजोनेंस शो कर रहा है। अब आपको ये पता है कि रेजोनेंस डोमिनेट होता है और हाइपर कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस ज्यादा डोमिनेट होता है हाइपर कॉन्जुगेशन पे।
बिल्कुल,
तो अगर देखो, अगर ये कंपाउंड हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा ना, तो इस कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड में तो पार्शियली डबल बॉन्ड करेक्टर आएंगे और इस डबल बॉन्ड में पार्शियली सिंगल बॉन्ड करेक्टर आएंगे, ठीक है।
हम्म सही बात,
तो डबल बॉन्ड हाइपर कॉन्जुगेशन से डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड करेक्टर आते हैं।
सही सही,
तो मैं ये बोल दूं हाइपर कॉन्जुगेशन में number of alpha hydrogen increase, carbon carbon double bond bond length decrease, double bond की बॉन्ड लेंथ ये वाली तो डिक्रीज हो रही है ना,
increase, double bond, bond bond increase हो रही ना, इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो
हाँ इंक्रीज, सॉरी इंक्रीज हो रही है, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज हो रहा है और बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो रही है, बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है और बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो रही है।
हाँ, बॉन्ड लेंथ इंक्रीज,
तो यहां जैसे इसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड वाला ये जो बॉन्ड ऑर्डर है, ये बॉन्ड ऑर्डर टू से वन की तरफ जाएगा तो बॉन्ड लेंथ बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। ये कब है? हाइपर कॉन्जुगेशन से। रेजोनेंस में भी डबल बॉन्ड जब जितना ज्यादा रेजोनेंस में पार्टिसिपेट होगा उस डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड करेक्टर आना स्टार्ट हो जाएगी, बॉन्ड लेंथ यहां भी बढ़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल,
अब सर अगर रेजोनेंस से भी बढ़ रही है, हाइपर कॉन्जुगेशन से भी बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, तो डोमिनेट कौन होगा?
हाँ बिल्कुल, रेजोनेंस डोमिनेट होता है, सभी को पता है कि resonance dominate over hyper conjugation,
conjugation से। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर रेजोनेंस से बॉन्ड लेंथ बढ़ी है तो वो ज्यादा बढ़ी है कंपेरेटिव टू हाइपर कॉन्जुगेशन।
ज्यादा बढ़ी
तो रेजो इसमें हुआ, रेजो इसमें हुआ, इन दोनों में रेजो नहीं हुआ।
नहीं,
अब रेजोनेंस में भी जहां जितना ज्यादा रेजोनेंस उसमें बॉन्ड लेंथ उतनी ही ज्यादा बढ़ेगी।
ज्यादा रेजोनेंस, हाँ ज्यादा, हाँ
इसमें रेजोनेंस केवल इतना हुआ, ठीक है, और इसमें रेजोनेंस ऐसे हुआ, बेंजीन है, तो इसका मतलब बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा किसकी हुई?
हाँ हाँ हाँ, हम्म थर्ड फर्स्ट की
थर्ड की, उसके बाद फर्स्ट की। अब हाइपर कॉन्जुगेशन, इसमें भी हाइपर कॉन्जुगेशन, इस hyper conjugation, hyper conjugation alpha hydrogen involve होते हैं, तो यहां पे देखो तीन अल्फा हाइड्रोजन तो यहां है और दो इधर है,
इन हम्म
ठीक है, तो थ्री और टू फाइव अल्फा हाइड्रोजन और नीचे भी फाइव, तो ये पांच अल्फा हाइड्रोजन, दस अल्फा हाइड्रोजन जब हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगी, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड की तरफ जाएगा।
सही है, फाइव, हाँ दस हो जाएगा,
इसमें केवल और केवल दो इधर से और दो इधर से, तो इसमें तो फोर अल्फा हाइड्रोजन है और इसमें टेन अल्फा हाइड्रोजन है।
हम्म
और मैंने बोला नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन बढ़ेगी तो कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, तो मतलब किसकी हो गई फिर?
बिल्कुल
सेकंड की, और सबसे कम किसकी हो गई?
सही है, फोर।
फोर्थ की। जी सर,
तो सर का ये बात हो गया। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि रेजोनेंस है, resonance as well as hyper conjugation directly proportional to the bond length of double bond. क्यों सर, कह सकते हैं सर?
हम्म हाँ जी जी जी,
जितना ज्यादा रेजोनेंस, जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, उतना ही डबल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा। इसका मतलब दोस्तों सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ उतना ही क्या हो जाएगा, तो हो सकता है अगले क्वेश्चन में सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ पूछ दे, उल्टा हो जाएगा उसे।
कम हो जाएगा,
क्यों सर?
ठीक।
ठीक,
तो ये सर ने एक एक डेफिनेटली ऑर्डर में अरेंज कर दिया, इस वजह से आप क्वेश्चन समझ में आ गया होगा अच्छे बच्चे को।
हम्म
नेक्स्ट देखें, हम्म सिंपल क्वेश्चन
तो सिंपल क्वेश्चन है वैसे पूछा जाता है। ऐसा सिंपल का मतलब ये नहीं कि मतलब कि ऐसा सिंपल का मतलब ये नहीं कि मतलब बेकार टाइप का है, पूछा जाता है, इसलिए हर टाइप के क्वेश्चन डाले गए।
पूछा जाता है क्वेश्चन में।
तो इसमें जैसे पूछा है कि आपसे inductive effect, mesomeric effect, hyper, तो जैसा बताया गया था अभी कि हाइपर कॉन्जुगेशन होने के लिए अल्फा हाइड्रोजन का जरूरत
क्वेश्चन में यह पूछा है कि ऐसा कौन सा कंपाउंड है जिसमें इंडक्टिव, मेसोमेरिक और हाइपर कॉन्जुगेशन तीनों है।
इफेक्ट भी है और हाइपर कॉन्जुगेशन,
मेसोमेरिक मतलब रेजोनेंस, रेजोनेंस।
सही बात,
इंडक्टिव इफेक्ट तो सिग्मा बॉन्ड के थ्रू लगता है, जहां दो डिफरेंट एटम के बीच में सिग्मा बॉन्ड आएगा वहां इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा।
वो तो सभी में लगेगा,
तो इसमें देखो इंडक्टिव इफेक्ट इसमें भी है, इसमें भी डबल बॉन्ड भी है, सिंगल बॉन्ड में तो इंडक्टिव आई, इसमें भी आई, इसमें भी और इसमें भी आई तो हो गया होगा क्योंकि सिग्मा बॉन्ड बने हुए हैं, I I sigma bond different के बीच में बने हुए हैं, S P two, S P three, H भी है, एच, तो S P two, S P, S टू और एस पी टू के बीच का बॉन्ड है, एक S P two S P two pi bond है, तो इससे भी डिफरेंस आएगा, एच भी है।
ये इसमें भी आ जाएगा, हाँ हाँ H भी है वहां पे, हम्म
तो इंडक्टिव इफेक्ट तो सब में है।
सही में, सही में
हाइपर कॉन्जुगेशन तीन जगह हम कंसीडर करते हैं। वैसे तो हाइपर कॉन्जुगेशन काफी लंबा कंसेप्ट है, बट तीन जगह हम कंसीडर करते हैं कि डबल बॉन्ड के पास वाले कार्बन पे हाइड्रोजन हो, ये अल्फा कार्बन और ये एस पी थ्री, तो ये हाइड्रोजन इन्वॉल्व होती है।
काफी लंबा कंसेप्ट है। सही बात है।
एक दूसरा कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज हो तो उसके बाद पास वाला ये अल्फा हाइड्रोजन, तो ये भी इन्वॉल्व होती है।
कार्बन उसके बगल में,
और सी एच टू रेडिकल हो तो उसके पास वाले पे अगर H है तो वो भी इन्वॉल्व होती है। इन तीन कंडीशन में हाइपर कॉन्जुगेशन इन्वॉल्व होता है।
इसका मतलब कार्बेनायन में हमने हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं देखना है, कम से कम सिलेबस के अकॉर्डिंग बात करें तो, क्योंकि हमारे सिलेबस में देखो क्या है, डबल बॉन्ड है, pi bond, carbocation, free radical और कार्बेनायन, जैसे सी एच टू ये हो गया, ये सी एच थ्री, तो इसमें हमें नहीं देखना है, बाकी इन तीनों में हमें देखना है।
नहीं देखा। हाँ, यहां तो क्या है, इसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल है, इसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल है, तो ये सिग्मा इलेक्ट्रॉन टूट के वेकेंट पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप हो जाते हैं। यहां इसके पास पाई एंटीबॉन्डिंग है तो पाई एंटीबॉन्डिंग के साथ ये ओवरलैपिंग हो जाती है। इसके पास तो एस पी थ्री है यार, इसके पास वेकेंट पी खाली नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीट।
वो जगह ही नहीं है वहां पे, खाली नहीं है, इसलिए नहीं हो पाता।
तो इसमें तो हाइपर कॉन्जुगेशन तो है सर, तो इसमें आई भी है और एच भी है, बट इसमें रेजोनेंस नहीं है।
हाँ बिल्कुल, और एच भी है,
रेजोनेंस के लिए पाई बॉन्ड होना चाहिए, लोन पेयर होना चाहिए, कॉन्जुगेटिव सिस्टम।
कंजुगेट सिस्टम हो,
सर इसमें रेजोनेंस है और इस डबल बॉन्ड के रिगार्डिंग ये अल्फा हाइड्रोजन हो गया, तो इंडक्टिव भी है, हाइपर कॉन्जुगेशन भी है और रेजोनेंस भी है।
बिल्कुल। ये अल्फा हाइड्रोजन भी हो गया, और इसमें भी और रेजोनेंस है, बट हाइपर
इसमें इंडक्टिव और रेजोनेंस है, हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, तो आंसर जाएगा वो जाएगा।
थर्ड, ठीक है।
ओके ठीक है सर, नेक्स्ट जी सर।
इसमें आप देखें arrange the order of acidic behaviour. अब इसमें जैसे बेंजीन के ऊपर है तो हम चाहे तो आप डायरेक्ट ही देख लो इसको, जैसा कि पीछे हमने डिस्कस कर ही लिया है कि सबसे पहले क्या देखना होता है, पोलैरिटी। तो पोलैरिटी सबसे ज्यादा कहाँ पे है, O H O H O H, ये तो कॉमन ही है सभी में, करेगा कहाँ से,
हाँ, मतलब पहले एसिडिटी शो करेगा कहां से, तो फिनोल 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 और ये फिनोल, मतलब सेम नेचर है सब।
ये वाला, ठीक है। अब इस पर हम क्या देखते हैं कि स्टेबिलिटी ऑफ कंजुगेट बेस। अब आप देख लो जैसे जैसे यहाँ पे क्या लग रहा है, ऑर्थो पोजीशन पे क्या लग रहा है, प्लस एच लग रहा है और प्लस आई भी लग रहा है। यहां भी क्या लग रहा है, प्लस एच लग रहा है और प्लस आई भी लग रहा है, दो साइड से लग रहा है। यहां पर क्या लग रहा है, माइनस are minus आई लग रहा है। यहां पर अब आप देखो इसके रिस्पेक्ट में ये किस पोजीशन पे है, मेटा पोजीशन पे। तो मेटा पोजीशन पे जो ग्रुप होते हैं किसी के रिस्पेक्ट में, तो उनका उस पर ना प्लस एच लगता है, ना माइनस एच लगता है, ना माइनस are लगता है, ना प्लस are लगता है।
मतलब रेजोनेंस और हाइपर कॉन्जुगेशन मेटा पे आते हैं, हाथ खड़े कर देते हैं कि हम यहां काम नहीं कर पाएंगे।
इसमें हाथ खड़े कर देते हैं बिल्कुल। तो यहाँ पे प्लस आई तो लगेगा कम से कम।
हम्म वो तो सिग्मा इलेक्ट्रॉन के थ्रू लगता है।
और देखो एक बड़ा अच्छा सा यहाँ पे बन गया कि यहाँ पर अब आप देखना इससे कंपेयर करना, यहाँ से मैं कह रहा हूं कि यहाँ पर क्या लग रहा है, एस I R लग गया, और एस I R लग गया, इसका मतलब ये कहां चला गया, प्लेन के बाहर।
Are
प्लेन के बाहर चला गया तो इसका रेजोनेंस इफेक्ट डैमिनिश हो गया, इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या लग रहा है, minus I effect,
steric inhibition of resonance, reso
inhibition of Of resonance, बिल्कुल।
मतलब सर ये कह रहे हैं कि यदि बेंजीन रिंग पे वन टू थ्री पोजीशन पे वन टू थ्री पे तीन बल्कि ग्रुप आ जाए लगातार, ये बेंजीन रिंग है आपकी वन टू थ्री, ये तीन बल्कि ग्रुप आ गए, तो रिपल्सन से बचने के लिए ये group out of the plane हो जाते हैं, रिंग के साथ प्लेन में नहीं रह पाते हैं।
हम्म चले
ये दोनों नीचे की तरफ जाएंगे, एन ओ टू ऊपर की तरफ आ जाएगा, तो ये रिंग के साथ इसका जो एन ओ टू का जो माइनस are लग रहा है ना, ये वाली पॉसिबिलिटी ये बंद हो जाएगी, क्योंकि रेजोनेंस के लिए कंडीशन है सिस्टम प्लेनर होना चाहिए।
होना चाहिए।
तो बेंजीन तो प्लेनर है, बट एन ओ टू जो पहले हम मान रहे हैं कि ऐसे लगा हुआ ऐसे लगेगा वो आउट ऑफ the plane हो गया, रिंग के साथ क्या नहीं रहा, वो प्लेन में नहीं रहा, ऊपर की तरफ चला गया, तो उसका रेजोनेंस लगना बंद हो जाएगा।
रेजोनेंस वहीं तक होता है जहां तक सभी एटम एक ही प्लेन में हो। अब ये यहां इसमें रेजोनेंस है, इसके साथ रेजोनेंस है, लेकिन इसके साथ इसका रेजोनेंस क्या हो गया, खत्म, क्योंकि इसके रिपल्शन की वजह से कहां चला गया, प्लेन के बाहर।
तो एन ओ टू का माइनस are लगना बंद हो जाएगा, केवल और केवल माइनस आई लगेगा, क्योंकि माइनस आई तो सिग्मा इलेक्ट्रॉन के थ्रू लगता है और सिग्मा इलेक्ट्रॉन से तो वो बॉन्डेड है।
बिल्कुल।
तो सिग्मा इसका केवल सर इफेक्ट मतलब इसका प्लस आई लग रहा है, इसका प्लस आई लग रहा है और इसका केवल माइनस आई लग रहा है।
और minus
तो एसिडिटी का ऑर्डर का मतलब ये हुआ कि जब भी आपको एसिडिटी का क्वेश्चन सोल्व करना है बेंजीन रिंग पे, तो हम देखते हैं कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी। कॉन्जुगेटेड बेस मतलब H जाएगा तो नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी कैसे देखते हैं, उसी कंसेप्ट में हम बोल सकते हैं कि acidity is directly proportional to minus R minus H minus I। उसके बाद सिंपल जिसपे कोई इफेक्ट नहीं लगा, सबसे ज्यादा एसिडिक माइनस are वाला होगा, फिर माइनस एच वाला होगा, फिर माइनस आई वाला होगा, फिर सिंपल वाला, फिर प्लस आई वाला,
plus A R plus I plus I और फिर
plus आई, फिर plus H, और सबसे लीस्ट जो एसिडिक होगा वो होगा plus are वाला।
प्लस are,
मोस्ट एसिडिक माइनस are वाला, लीस्ट एसिडिक प्लस are वाला, क्योंकि प्लस are वाला इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो हमें तो नेगेटिव चार्ज को स्टेबल करना है, नेगेटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी हुई है, तो वो तो तब स्टेबल होना जब इसको इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाला हो, तो माइनस वाले ग्रुप उसको स्टेबल करेंगे, प्लस वाले ग्रुप उसको लीस्ट स्टेबल करेंगे। तो ये मैंने बोला कि minus R minus H minus I के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो यहां प्लस एच प्लस आई लगा, यहां प्लस एच प्लस आई लगा, यहां एन ओ टू का माइनस are minus आई लगा, और यहां प्लस आई लगेगा, और यहां भी माइनस आई लगा।
वहां यहाँ थोड़ा सा माइनस है
तो सबसे पहले माइनस are कहां लग रहा है सर? थर्ड, तो थर्ड सबसे ज्यादा हो गया।
थर्ड में, थर्ड सबसे ज्यादा हो गया,
फिर माइनस एच कहीं लग नहीं रहा, माइनस आई कहां लग रहा है?
थर्ड लगेगा माइनस,
माइनस आई यहां लग रहा है और कहीं नहीं लग रहा माइनस आई।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसके बाद हो जाएगा, इसको नंबर दिया हमने, इसको नंबर जो लास्ट में one two three four five number हो जाएगा,
कौन सा नंबर है, five, फाइव नंबर।
ठीक है। और उसके बाद सिंपल कहीं है नहीं अपने पास, जहां केवल प्लस आई लगा है तो केवल प्लस आई यहां लगा है,
अब आते हैं सिंपल कहीं है नहीं, प्लस आई फोर हो गया,
तो फोर्थ हो गया।
उसके बाद प्लस एच, प्लस एच यहां भी, प्लस एच यहां भी, यहां एक का प्लस एच लग रहा है, यहां दो का प्लस एच लग रहा है। एक और बोल दूं कि ये भी ध्यान रखना, acidity is directly proportional to minus R minus H minus I, inversely proportional to plus R plus H और प्लस आई, मतलब प्लस एच बढ़ेगा ना, एसिडिटी कम हो जाएगी।
सही बात,
तो प्लस एच बढ़ रहा है, यहां एक का लग रहा है, यहां दो का लग रहा है, तो ज्यादा एसिडिक कौन होगा, फर्स्ट, और उसके बाद कौन हो जाएगा, सेकंड। इस ऑर्डर को फॉलो कर ले, आंसर आ जाएगा। आंसर अगर इसको मिलाएं तो आंसर आ रहा है सेकंड, तो second is correct answer.
ठीक है।
Next,
प्रबलतम क्षार अगर आपको इसमें क्या करना है, strongest base, strongest base को अब कौन Strongest base होगा जो आसानी से अपने इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा, या आप ऐसे कर सकते हो जिसके पास अवेलेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा।
choose the strongest base among the following. हाँ,
अब अवेलेबिलिटी में मैं थोड़ा सा ऐसे कर दूं कि भाई अगर मान लो कहीं पे रेजोनेंस में इन्वॉल्व है उसका इलेक्ट्रॉन और कहीं रेजोनेंस में नहीं है, तो रेजोनेंस में अगर वो चक्कर काट रहा है, इसका मतलब उसकी अवेलेबिलिटी एक पर्टिकुलर एटम पे क्या हो गई, कम हो गई,
मतलब ये कहने का मतलब ये है सर, ये कहना चाह रहे हैं कि नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा डिलोकलाइज हो रहा है, नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में इन्वॉल्व हो रहा है, तो प्रोटॉन के लिए अवेलेबिलिटी उसकी कम हो गई, क्योंकि वो तो घूम रहा है यार, H plus कहां कहां ढूंढेगा उसको।
कम हो जाए। हम्म
तो देखो जैसे इसमें ये डिलोकलाइज हो रहा है रिंग के साथ, तो ये तो बेस बोला, हमें पूछा है बेस, तो ये नेगेटिव चार्ज रिंग के साथ डिलोकलाइज हो रहा है, और जब डिलोकलाइज हो रहा है तो H plus के लिए तो अवेलेबिलिटी इसकी मिनिमम हो गई, क्योंकि ये कभी यहां जाएगा, कभी यहां, कभी यहां, कभी यहां, तो H plus बावला हो जाएगा इसको ढूंढता ढूंढता, ठीक है।
हम्म इधर वाले में सही, हम्म
और इसका ये नेगेटिव चार्ज भी डिलोकलाइज हो रहा है, और इसमें ये अनडिलोकलाइज है, ये डिलोकलाइज है नेगेटिव चार्ज, ये डिलोकलाइज है, ये अनडिलोकलाइज है, और ये भी अनडिलोकलाइज है।
अनडिलोकलाइज
तो undelocalised lone pair easily available for proton.
ability available होगा, बिल्कुल
अब ये इजीली मिलेगा, ये इजीली मिलेगा, ये कहां से जाएगा, ये एस पी थ्री से, और ये जाएगा एस पी टू से।
जाएगा। और ये वाला किससे जाएगा, एस पी टू से, तो ज्यादा
S P two more electronegative, more electronegative easy से नहीं देगा, इजी से कौन देगा, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव।
सही बात,
तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बेस कौन होगा, फोर।
फोर ऑर्डर ही बना लीजिए इसका।
उसके बाद फर्स्ट,
इसके बाद अब इन दोनों में देख लो आप,
फर्स्ट इन दोनों में से ज्यादा नेगेटिव, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा स्टेबल यहां है, स्टेबल ज्यादा है ना, तो वो क्यों नेगेटिव चार्ज खत्म करेगा यार।
वही इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला, हाँ
इस ऑप्शन पे नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल है कंपेरेटिव टू कार्बन, क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इन दोनों में से ज्यादा बेसिक थर्ड है, और सबसे लीस्ट कौन आएगा, सेकंड।
सेकंड
ये आंसर आ जाएगा। एक दूसरा वे और है, strong acids conjugated base weak, ये और ले लें क्योंकि कई बच्चे ऐसे भी बोल रहे हैं कि यार ये कैसे क्या हर ट्रिक से सप्लाई कर, अप्लाई कर रहे हैं हर क्वेश्चन को, तो कंसेप्चुअल भी थोड़ा सा देख लेते हैं।
concept से, हाँ ठीक है, ऐसे
स्ट्रॉन्ग
बेस पूछा है तो conjugate है, हाँ strong acid
acids conjugated base weak, स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेटेड बेस वीक होता है। तो देखो इसका एसिड बनाओगे तो ये बनेगा बेंजीन, इसका एसिड बनाएंगे हाँ ये बन जाएगा, इसका ये बन जाएगा और इसका ये बन जाएगा।
एच आप चाहे यहाँ पे ऐसे लगा। अब आप देख लो कौन ज्यादा एसिडिक है,
अब सबसे स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन है? फिनोल।
फिनॉल।
तो इसका बेस वीकेस्ट हो गया। फिर ये यहां भी कार्बन हाइड्रोजन, यहां भी कार्बन हाइड्रोजन, यहां भी कार्बन हाइड्रोजन, ये तो ज्यादा एसिडिक क्यों हुआ? क्योंकि बॉन्ड था ऑक्सीजन हाइड्रोजन का, carbon hydrogen carbon hydrogen carbon hydrogen.
पोलैरिटी देख लिया
फिर ये वाला क्योंकि इसका कॉन्जुगेटेड बेस रेजोनेंस स्टेबल हो रहा है तो ये ज्यादा एसिडिक है, तो फिर H गया तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड हुआ तो थर्ड आ गया।
सही है,
फिर इन दोनों में से ज्यादा एसिडिक कौन हुआ? वो जो वो एसिडिक हुआ स्ट्रॉन्ग ज्यादा एसिडिक, तो वो आ गया, फिर ये आ गया।
सही सही सही, बिल्कुल
तो ऐसे भी हम देख सकते हैं, इस लाइन से भी strong acid conjugated base weak, आप उनके एसिड बना लो उसके बाद भी देख सकते हो, ठीक है।
ठीक है।
Next, the decreasing order of relative basic strength of the following compound और एनायन। तो एनायन तो है ही नहीं, कंपाउंड है। बेसिक स्ट्रेंथ का बच्चों को एक सिंपल सा हम कंसेप्ट दे देते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं। बेसिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ का मतलब होता है lone pair donate to proton.
available,
Lone pair donate करना है किसको?
सही बात है, सही
प्रोटॉन को। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि undelocalized lone pair having species more basic, सही बात है, जहां लोन पेयर डिलोकलाइज नहीं हो रहे वो ज्यादा बेसिक होगी।
सही बात है।
Then delocalized lone pair having species, दो स्पीसीज ऐसी है जिसमें एक में तो लोन पेयर डिलोकलाइज हो रहे हैं और एक में नहीं हो रहे हैं।
लोन पेयर
तो जहां नहीं हो रहे हैं ना वो इजीली अवेलेबल होगा प्रोटॉन के लिए। तो उस क्वेश्चन पे एक कंसेप्ट अप्लाई करते हैं। देखें जैसे इसके लोन पेयर अनडिलोकलाइज है,
बिल्कुल
ये यूडी का मतलब अनडिलोकलाइज, इसके भी अनडिलोकलाइज घूम रहे हैं भैया, डीलोकलाइज मतलब इजीली अवेलेबल नहीं होगा सर, तो ये डीलोकलाइज और ये भी डीलोकलाइज, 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 अनडीलोकलाइज, अनडीलोकलाइज, तो अनडीलोकलाइज ज्यादा बेसिक होगा।
अनडीलोकलाइज है, हम्म हम्म होगा डीलोकलाइज
अब हाँ, अब ये लोन पेयर कहां से देगा
एस पी थ्री से,
और ये लोन पेयर कहां से देगा? एस पी टू से। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इजीली इलेक्ट्रॉन नहीं देता है, लोन पेयर नहीं देगा, तो इसका मतलब इन दोनों में से ज्यादा कौन?
हम्म
सेकंड, उसके बाद कौन आएगा?
सही बात,
फर्स्ट। अब ये है ना, ये कंपाउंड अगर लोन पेयर डोनेट कर भी देता है, करेगा, बट उनके कंपैरिजन में इसकी टेंडेंसी कम है, तो कर देगा तो ये बना देगा एन एच थ्री प्लस, और ये करेगा लोन पेयर डोनेट तो ये ये बनाएगा तो पहले कंपाउंड एरोमेटिक था, H plus accept करने के बाद भी कंपाउंड एरोमेटिक रहा, बट ये पहले एरोमेटिक था और इसने लोन पेयर दे दिए तो ये बन गया नॉन एरोमेटिक। ऐसा क्यों करेगा भाई? पहले स्टेबल था और बाद में नॉन एरोमेटिक हो रहा है, तो ये लोन पेयर इसकी एरोमेटिसिटी में पार्टिसिपेट हो रहे थे, इस सिस्टम को एरोमेटिक बना रहे थे। तो सिस्टम को एरोमेटिक बना रहे हैं तो जो बेनिफिशियल चीज है उसको आसानी से ये क्यों देगा? इसलिए it is weakest base among these, ये सबसे वीक बेस हो गया।
सही बात, सही बात।
तो फर्स्ट सेकंड, हाँ
पहले हाँ, तो बस वही बात हो गई कि सबसे अवेलेबिलिटी आपको सबसे पहले चेक करना है।
जी सर,
जहां पे अवेलेबिलिटी ज्यादा है वहां पर उसका बेसिक स्ट्रेंथ भी क्या होगा, ज्यादा होगा। इन दोनों की बात सही बात है कि देखो ये भी एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है, बट इसकी एरोमेटिसिटी इसके लोन पेयर पे डिपेंड नहीं कर रही है, जबकि इसकी एरोमेटिसिटी इसके लोन पेयर पे डिपेंड, इसका लोन पेयर उड़ा दोगे तो ये एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक हो जाएगा, लेकिन ये पहले भी एरोमेटिक था अब भी एरोमेटिक। तो फिर जब इस पे ये इसकी एरोमेटिसिटी मतलब इसकी रेजोनेंस एनर्जी, इसकी स्टेबिलिटी इस पर डिपेंड कर रही है, तो जल्दी ये नहीं छोड़ेगा इसको। जब नहीं छोड़ेगा तो इसका मतलब अवेलेबिलिटी क्या हो गई इसकी, कम हो गई एज कंपेयर टू थर्ड। तो जहां पे अवेलेबिलिटी ज्यादा है वहां पर बेसिक स्ट्रेंथ भी क्या होगा, ज्यादा। ठीक है,
ओके चल नेक्स्ट देखते हैं। हम्म arrange the following alkene in order of their stability most to the least.
order of List, बिल्कुल बिल्कुल,
तो मैं पहले इसका कंसेप्ट बताता हूं फिर आप एक्सप्लेन करना। तो कंसेप्ट ये है कि एल्कीन का कंसेप्ट है how to check stability of alkene. मैं ये कंसेप्ट बता रहा हूं, आप देखिए कैसे हम चेक करते हैं। सबसे पहले तो देखो कॉन्जुगेटेड मोर स्टेबल होती है कंपेरेटिव टू अनकॉन्जुगेटेड।
और स्टेबल
एक मिनट में कर देता हूं सही। कॉन्जुगेटेड एल्कीन मतलब जिसमें रेजोनेंस हो रहा हो, ये रेजोनेंस हो रहा है, ये ज्यादा स्टेबल होती है कंपेरेटिव टू अनकॉन्जुगेटेड।
अनकॉन्जुगेटेड
फिर अनकॉन्जुगेटेड आ जाए ना तो फिर number of alpha hydrogen increase, तो स्टेबिलिटी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी।
इंक्रीज,
नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन मतलब हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर, तो जितने ज्यादा हाइड्रोजन होंगे alpha hydrogen, hyper conjugative structure उतनी ज्यादा बनेगी, तो नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन बढ़ेंगे तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी।
बिल्कुल
अगर ये भी सेम आ जाए तो एसिमेट्रिक मोर स्टेबल है comparative to symmetric. Asymmetric alkene मतलब ये सी एच थ्री जैसे ये ये वाला लिया और इधर लिया C H three C H double bond C H three, तो इसके पास भी alpha alpha six alpha hydrogen है और इसके पास भी सिक्स अल्फा हाइड्रोजन है, बट वो एसिमेट्रिक है क्योंकि डबल बॉन्ड के इसके दोनों तरफ C H three C H three लगे हुए, उसके एक तरफ H है दूसरी तरफ सी एच थ्री है, तो एसिमेट्रिक ज्यादा स्टेबल है कंपेरेटिव टू सिमेट्रिक, और सिमेट्रिक आ जाए तो फिर सिस से ज्यादा स्टेबल है ट्रांस।
आइसोब्यूटीन जैसे, तो सिस ट्रांस ट्रांस
ये एक जनरल मेथड है, इससे आप अप्लाई कर सकते हो, ऑलमोस्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं।
जनरल हो जाए।
इसी कंसेप्ट को हम वहां अप्लाई करेंगे। अच्छा एक चीज और बता देते हैं, चलो ठीक है इसको कर लेते हैं, वो आगे देखेंगे। अब इसी को उसी कंसेप्ट पे सॉल्व करते हैं। जी सर,
तो इसमें अब आप देखो, सबसे पहले आपको क्या देखना है, कॉन्जुगेटेड सिस्टम। कॉन्जुगेटेड तो कह रहे कोई है ही नहीं ना। अब उसके बाद क्या देखना है हमने, अनकॉन्जुगेटेड सारे अल्फा हाइड्रोजन चेक कर लो।
अल्फा
तो देखो यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन, ये मैं ऐसे जो कर रहा हूं समझना ये हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन कितने हो गए, सिक्स हो गए
हम्म इसके रिस्पेक्ट
इसके रिस्पेक्ट में। इसके रिस्पेक्ट में यहां पर कितने हो गए, अल्फा हाइड्रोजन टू हो गए। इसके रिस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन देखो यहाँ पे कर सकते हैं अपन सी एच थ्री, यहाँ पे एक एच आएगा, तो अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर। इसमें देखा जाए तो ये देखो है सी एच थ्री, यहाँ पे है एच, यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन कितना हमारे पास है फोर। यहाँ पर देखा जाए तो सी एच थ्री, ये दो अल्फा, ये दो अल्फा, ये दो अल्फा, तीन दो पांच सात दो, अल्फा हाइड्रोजन कितना हो गया नाइन। तो सबसे पहले तो अल्फा हाइड्रोजन ही देखना है।
नहीं,
अब उसमें अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा हो गया, फिफ्थ। उसके बाद कौन सा हो जाएगा अपना फर्स्ट, और लास्ट में कौन सा जा रहा है सेकेंड। अब थर्ड और फोर्थ में अल्फा हाइड्रोजन क्या है, सेम है।
फोर्थ में
और देखो तो इसमें देखो ये वाला क्या है, जैसा कि बताया गया अभी, ये वाला कंपाउंड क्या है, ट्रांस है, और ये वाला कंपाउंड कैसा है, सिस है, ट्रांस है।
हाँ ये सिस है और वो ट्रांस है,
अब आप जानते हो ट्रांस वाला जनरली ज्यादा स्टेबल होता है, because यहाँ पर repulsion in bulky group lesser than the third, so the answer goes to, answer is four is greater than
third,
third. अब आप इसमें मिला लीजिए आंसर जो भी है,
तो आंसर इसका जाएगा वो जाएगा अपने पास fourth, fourth is correct answer.
ठीक है, ठीक है,
Okay next, ये लो sir, which is not correct order of heat of hydrogenation.
Hydrogen
तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, आपसे हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का ऑर्डर पूछा है, मतलब मैं इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूं बेटा एच ओ एच से। तो हीट ऑफ हाइड्रोजन जब भी देखना है तो जनरली एक कंसेप्ट अप्लाई होता है, heat of hydrogen generally regarding to stability of alkene.
जो है जनरली सही बात,
तो यहां पे हम ये बोल देते हैं कि heat of hydrogenation is directly proportional to number of double bond. Question solve करना है तो अप्लाई करना ही पड़ेगा।
पाई बॉन्ड भी कह सकते हैं, double bond या pi bond, pi bond कह लीजिए चाहे तो
हाँ double bond pi, heat of hydrogen directly proportional to number of double bond या पाई बॉन्ड।
पाई।
अगर डबल बॉन्ड सेम आ जाए तो जितनी स्टेबल एल्कीन होगी ना एल्कीन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, उसकी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कम हो जाएगी। तो stability of alkene, stability of alkene is inversely proportional to H O H. उस कंसेप्ट पे अगर आप अप्लाई करें तो आंसर आ जाता है। देखो इधर one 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 double bond same है, इसके पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास दो तो यहां हो गए और तीन इधर हो गए और एक इधर हो गया, तो थ्री टू फाइव सिक्स, इसके पास हो गए टेन और इसके पास थ्री।
सही है। तीन इधर हो गए, एक इधर हो गया, दस हो जाएंगे, चार, हाँ थ्री हो गए, बिल्कुल
तो यहां पे मोस्ट सबसे लीस्ट हीट ऑफ सबसे ज्यादा किसकी होगी, जो सबसे लेस स्टेबल है, सबसे लेस स्टेबल कौन है, ये वाली। बट सबसे मोर स्टेबल कौन सी हुई, सेकंड। सेकंड का हीट ऑफ हाइड्रोजन मिनिमम होना चाहिए था, जबकि यहां सेकंड ऑर्डर है, तो ये ऑर्डर क्या है, गलत है।
बिल्कुल बिल्कुल
इसकी बात करें तो इसमें भी आप अल्फा हाइड्रोजन से चेक कर सकते हो। देखो इसके पास टू टू फोर और थ्री सेवन अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास फोर अल्फा हाइड्रोजन है और इसके पास थ्री अल्फा हाइड्रोजन है। Least stable more heat of hydrogenation, stability कम हो जाएगी, हीट ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा हो जाएगी, तो ये सही है।
सही।
इसमें बात करें सिक्स अल्फा हाइड्रोजन, यहां भी सिक्स है और यहां पे टू है, तो जहां सबसे कम स्टेबल है वहां हीट ऑफ हाइड्रोजन सबसे ज्यादा है।
सिक्स यहाँ पे दो है, टू अल्फा,
फिर सिस और ट्रांस में लीस्ट स्टेबल कौन होता है, सिस होता है, तो सिस की हीट ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा है, तो ये ऑर्डर भी सही है। इसमें ये ऑर्डर भी सही है। Number of alpha hydrogen concept यहां थोड़ा सा फेल हो जाएगा, क्योंकि यहां भी फोर अल्फा हाइड्रोजन है और यहां अगर बात करें तो हाँ ये दो अल्फा हाइड्रोजन, तो उससे भी सही हो गया।
यहाँ पे भी दो ही अल्फा, सही है, सही सही है, सही है
और ये भी बोल दूं कि रिंग की साइज बढ़ेगी तो डबल बॉन्ड के एग्जिस्टेंस होने की टेंडेंसी बढ़ती जाएगी, उसकी स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। मतलब अगर मैं इसमें और इसमें कंपैरिजन करूँ ना तो मोर स्टेबल ये है, इससे ज्यादा स्टेबल ये वाला है और इससे भी ज्यादा स्टेबल ये वाला है, जबकि इनके पास अल्फा हाइड्रोजन सबसे क्या है, सेम है।
जी।
ये स्टेबिलिटी ऑर्डर, ठीक है। तो हमें से पूछा था, इनकरेक्ट पूछा था, तो आंसर जाएगा फर्स्ट।
एक इसमें बस थोड़ा ध्यान रखना, जैसे यहाँ पे लिखा है heat of hydrogenation is directly proportional number of double bond या पाई बॉन्ड, तो एक बड़ा तगड़ा सा एक्सेप्शन है, जैसे ये बेंजीन वाला ध्यान रखना, क्यों सर, कि ये देखो इसमें थ्री पाई बॉन्ड है वैसे देखा जाए तो, और यहाँ पे कितना है टू पाई बॉन्ड, बट इसका हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन इससे क्या होता है, कम होता है, जबकि यहाँ पाई बॉन्ड ज्यादा है, because because of because of because of very high resonance energy, तो इसकी स्टेबिलिटी क्या करती है, डोमिनेट कर जाती है, और डोमिनेटिंग फैक्टर स्टेबिलिटी हो जाता है, तो ये वाला देखो लग जाता है heat of hydrogenation is
हम्म resonance energy inversely proportional.
inversely proportional. तो एक थोड़ा सा इसका ध्यान
मतलब क्वेश्चन का वे ये होता है कि जब जब क्वेश्चन आया है तो वहां आपको नंबर ऑफ डबल बॉन्ड, मतलब पर double bond heat of hydrogen से पूछ सकता है।
पर भी पूछ सकता है, हाँ बिल्कुल पर भी,
हाँ, तो इसको डिटेल से आप स्टडी कर लिया, अच्छा क्वेश्चन है, JEE मेन लेवल पे यहां से क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट जी देखते हैं, Which is the least likely protonation site in the conjugated alkene shown below?
ओके
Protonation का मतलब क्या है? देखो जैसे हम कोई लोन पेयर कंटेनिंग स्पीसीज है तो उस पे H plus दिया तो ये भी प्रोटोनेशन हुआ, मतलब इसकी बेसिसिटी पूछ रहा है।
सही है,
डबल बॉन्ड है H plus तो ये इस पे प्रोटोनेशन हो गया। तो बोला कि सबसे आपको प्रोटोनेशन की साइड C है, D दिया हुआ है, B दिया हुआ है, A दिया हुआ है। तो एक सीधा सा कंसेप्ट देख लो यार, मैंने अभी बोला था कि सर रिंग आए तो साइड में पैरेलल में क्या कंसेप्ट चलाना है, एरोमेटिसिटी का कंसेप्ट चलाना है।
एरोमेटिसिटी का
तो अगर आप ए पे प्रोटोनेशन करवाने जाते हो H plus का, ये यहां से यहां गया तो और आपके पास ये बन जाएगा, और ये सिस्टम क्या हो गया,
एंटी एरोमेटिक
और कोई भी सिस्टम एंटी एरोमेटिक होना नहीं चाहता।
नहीं नहीं
तो इसका मतलब सबसे लीस्ट चांस जो प्रोटोनेशन के हैं वो ए पे है, बाकी प्रोटोनेशन तो हो जाएगा।
हम्म
और प्रोटोनेशन की साइड जो है ना वो बी है, क्योंकि बी पे प्रोटोनेशन होता है ना, आप देखो ना
उसी का उल्टा हो जाएगा।
उल्टा, तो यहां नेगेटिव चार्ज आया और नेगेटिव चार्ज आया ना, ये यहां पे यहां पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और यहां पे H आ गया, तो ये एंटी एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक की तरफ सिस्टम जा रहा है।
सही बात।
तो यहां पे लिस्ट जो साइट है वो कौन सी है, ए है। आंसर ऐसा जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, correct order of stability of the following carbocation.
तो इसमें भी देख लो आप कि यहां पर इसका क्या लग रहा है, हाँ फॉर्म लिख दो,
पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूं, कार्बोकेटाइन स्टेबिलिटी,
ठीक है ठीक है,
एक ही लिख पाएगा तो सर, stability, carbocation stability is directly proportional to plus R plus H plus I simple minus R minus H और फिर माइनस आई।
अच्छा। <laughs> नहीं
इसी सीक्वेंस में आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है।
कर
सी एच थ्री का लगता है जिसे सर ने लिख दिया plus H plus I. C D three isotope labelling की, हाइड्रोजन को हटा के ड्यूटेरियम, इसका भी plus H plus I. But plus H का ध्यान रखना, प्लस एच सबसे ज्यादा सी एच थ्री का होता है, फिर सी डी थ्री का होता है, और सबसे कम किसका होता है, सी टी थ्री का होता है, क्योंकि प्लस एच में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड टूटता है और ई जी में वही टूटेगा जहां बॉन्ड एनर्जी सबसे कम हो, और सबसे कमजोर तो कार्बन हाइड्रोजन का बॉन्ड होता है, इसलिए सबसे जल्दी टूटता है।
जो कमजोर बॉन्ड होगा वही पहले टूटेगा बॉन्ड, इसलिए इसका जो प्लस एच इफेक्ट होगा वो इससे थोड़ा क्या होगा, ज्यादा होगा।
ये मेटा पे आ गया, और मेटा पे तो केवल क्या काम करता है, इंडक्टिव, ये भी प्लस आई, हाँ, but plus I effect C D three का ज्यादा होता है किससे, सी एच थ्री से,
प्लस आई, मोलर मास इसका ज्यादा है तो ज्यादा लग जाएगा इसका, ठीक है मो हाँ
मतलब ड्यूटेरियम मोर इलेक्ट्रोपोजिटिव। तो यहां पे प्लस एच, यहां भी प्लस एच, यहां भी, अब इन दोनों में से प्लस एच ज्यादा किसका, सी एच थ्री का, तो फर्स्ट ज्यादा स्टेबल है किससे, सेकंड से, क्योंकि प्लस एच वाला ज्यादा स्टेबल होगा।
सही है। Second,
फिर plus I plus I distance same है, प्लस एच ज्यादा, प्लस आई ज्यादा किसका होता है, सी डी थ्री का, तो उसके बाद आ जाएगा fourth और उसके बाद थर्ड।
fourth is greater than,
इस ऑप्शन को चेक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन अपने पास मिलेगा सेकंड में, तो second is correct answer.
चलिए नेक्स्ट,
Next, ये लो, the most stable and least stable,
most and least,
most भी पूछी है और लीस्ट स्टेबल भी पूछी है। Resonating structure are the respectively, जैसा अभी मैंने कंसेप्ट बोला था कि जनरली अनचार्ज स्पीसीज ज्यादा स्टेबल होती है चार्ज से, but in case charge species में अगर एरोमेटिसिटी आ जाती है तो वो ज्यादा स्टेबल हो जाती है।
बिल्कुल हाँ, अगर वो aromaticity हो जाए,
तो इसमें ये कंपाउंड है ना, इसका नाम भी बड़ा फेमस है एजुलिन।
एजुलीन
और ये कंपाउंड अगर मैं देखूं ना ये वाला, तो आप देखो इस रिंग को चेक करो,
ट्रोपोलियम टाइप का लग रहा होगा,
tropylium carbocation six pi electron delocalise हो रहे हैं, और इस रिंग को चेक करो क्योंकि ये पाई बॉन्ड तो दोनों के लिए कॉमन है, तो इसमें भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज हो रहा है।
हम्म हम्म
तो सेकंड में इधर वाली रिंग भी एरोमेटिक हो रही है और इधर वाली रिंग भी एरोमेटिक हो रही है।
और इधर हो रहा है
अब इसमें क्या हुआ कि ये सिस्टम भी एंटी एरोमेटिक हो गया और ये भी एंटी एरोमेटिक हो गया, और एंटी एरोमेटिक तो लीस्ट स्टेबल होती है ना।
हम्म एंटी लीस्ट स्टेबल,
हमसे पूछा लीस्ट स्टेबल, तो लीस्ट स्टेबल कौन सा, थर्ड, और मोर स्टेबल कौन सा, सेकंड।
थर्ड सेकंड,
आंसर क्या जाएगा, थर्ड।
ठीक है।
ओके नेक्स्ट
नेक्स्ट, ये वापस कैसे,
जी,
ठीक। उसी तरह से वही कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी आपसे पूछा हुआ है,
arrange the following carbocation in decreasing order of stability, most stable first.
तो फिर ज, तो जैसे वही plus R plus I plus H directly proportional to stability of carbocation, minus I minus R minus H inversely proportional to stability.
यही
तो एक बार इफेक्ट लिख दीजिए सर इस पे।
ये लो, ये लो
हम्म
लगाओ
अब आप देखो यहाँ पे, जैसे देखो इसके रिस्पेक्ट में अब ये तो मेटा पोजीशन पे है, तो यहाँ पे सिर्फ क्या लगेगा भाई, माइनस आई लगा।
माइनस आई
अब इसके रिस्पेक्ट में ये देखो meta, again minus I effect. यहां पर देखो ऑर्थो पैरा पे भी है, ये बल्कि ग्रुप नहीं है नहीं कि एस I R लगा दे यहाँ से, minus R minus R minus R ortho para. यहां देखो ऑर्थो पैरा पे है तो यहां भी लग गया plus R plus R plus R, सही है सर ये।
जी।
अब आप इसमें मिला लो यहां से कि जहां जितना ज्यादा प्लस are लगेगा उतना स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन बढ़ेगा, प्लस, और जहां माइनस सबसे ज्यादा लगेगा वहां पे स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन क्या होगा, घटेगा।
तो यहां तीन का प्लस are लग रहा है,
अब आप एक बार अरेंज करें सर इसको,
प्लस are सबसे ज्यादा फोर्थ में, फिर प्लस एच कहीं है नहीं, प्लस आई केवल प्लस आई भी नहीं है, सिंपल नहीं है, माइनस आई यहां पे लगा है, तो फिर सेकंड,
यहां भी माइनस आई, हाँ ठीक है, नहीं, माइनस आई दोनों जगह लगा है ना,
हाँ, माइनस आई दो का यहां भी लग रहा है, दो का भी यहां लग रहा है। माइनस आई में पहले डिस्टेंस देखते हैं तो डिस्टेंस यहां दोनों जगह सेम है।
सेम है, नंबर भी सेम,
नंबर देखते हैं तो यहां भी दो का लग रहा है, यहां भी दो लग रहा है। उसके बाद पावर देखते हैं तो N O two का माइनस आई इफेक्ट O H से क्या होता है, ज्यादा होता है, तो यहां माइनस आई ज्यादा लगा है और माइनस वाला इफेक्ट ज्यादा लगेगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी।
ज्यादा कम, थोड़ा सा इसको सही कर लो,
तो इसका मतलब ये फर्स्ट ज्यादा स्टेबल है कंपेरेटिव टू सेकंड, और सबसे लिस्ट में आ जाएगा थर्ड।
ठीक है,
इस ऑर्डर को अगर फॉलो करेंगे तो आंसर आपका जाएगा हो जाएगा फोर्थ।
ठीक।
नेक्स्ट, ये तो correct
The correct stability order of given canonical structure. तो उसी तरह से वापस से आते हैं कि सबसे पहले तो वही अनचार्ज्ड, अनचार्ज्ड, चार्ज्ड, अनचार्ज्ड तो कोई है ही नहीं।
कोवेलेंट बॉन्ड, हाँ सभी चार्ज हैं,
कोवेलेंट बॉन्ड आप देखो, ये ऑक्टेट वाली जो बात करते हैं हम बार बार, इसमें देखो ऑक्टेट कंप्लीट, यहाँ ऑक्टेट क्या है इनकम्प्लीट, यहाँ ऑक्टेट क्या है कंप्लीट। तो सबसे लास्ट में कौन सा चला गया, वाई। अब देखो ऑक्टेट कंप्लीट, ऑक्टेट कंप्लीट, जब ये काम खत्म तो उसके बाद क्या देख लेते हैं, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के ऊपर नेगेटिव।
नेगेटिव चार्ज
अब यहाँ पे ऑक्सीजन पे पॉजिटिव, यहाँ पे नाइट्रोजन पे पॉजिटिव, तो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम यहाँ है इससे, तो उस पर पॉजिटिव आसानी से बियर कर सकता है as compare to more electro. तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, जेड।
जेड।
तो इस पर हमने काफी बात कर रखी है पहले पहले डिस्कस हो चुका है।
हाँ ऑलरेडी कंसेप्ट इसका डिस्कस हो चुका है, पूरा बता चुका हूं, उसी कंसेप्ट पे हो जाएगा। नेक्स्ट
नेक्स्ट इसी तरह से select the most stable intermediate, carbocation की स्टेबिलिटी पूछा, अभी हम लोगों ने बात किया था। जैसे यहां पर देख लो इसका क्या लगेगा, इसके ऊपर चूंकि ये पैरा पोजीशन पे है तो इसका प्लस एच भी लगेगा, प्लस आई भी लगेगा। यहां भी देखो अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए भाई, प्लस एच भी लगेगा, प्लस आई भी लगेगा। यहां भी अल्फा हाइड्रोजन है, प्लस एच लगेगा और प्लस आई लगेगा। यहां पर अल्फा हाइड्रोजन क्या है, जीरो है, तो इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन तो नहीं लगेगा, सिर्फ और सिर्फ क्या लगेगा, प्लस आई।
एफ प्लस आई लगेगा।
अब वो ऑर्डर अगर आपको याद हो, कई बार लिखा गया है कि more the plus effect more is the stability of positive.
जितने ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगे हाइपर कॉन्जुगेशन उतना ही ज्यादा लगेगा। तो यहाँ तीन अल्फा हाइड्रोजन है, यहाँ दो अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ एक अल्फा hydrogen है, तो मोस्ट हाइपर कॉन्जुगेटिव वहां काम करेगा, इसलिए सबसे ज्यादा स्टेबल first होगा।
एक alpha stable first
और हाइपर कॉन्जुगेशन डोमिनेट होता है, सबसे ज्यादा डोमिनेट रेजोनेंस होता है, उसके बाद हाइपर कॉन्जुगेशन और उसके बाद inductive.
inductive
Resonance है नहीं, हाइपर कॉन्जुगेशन से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसकी स्ट्रेंथ अलग अलग आ रही है, तो मोस्ट स्टेबल फर्स्ट है, फिर second, फिर थर्ड और उसके बाद फोर्थ।
और least least stable.
ये ऑर्डर हमने अरेंज कर दिया। Next,
Correct order of C N bond length, जैसा कि पीछे डिस्कस हो चुका था कि resonance hyper conjugation inversely proportional to the directly proportional to the bond length of double bond and inversely proportional to the bond length of single bond. अभी किसका पूछा है आपसे, सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ पूछा है, तो जितना ज्यादा रेजोनेंस इफेक्ट होगा उतना ज्यादा सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड लेंथ क्या होगा, कम होगा। अब देखो यहां पर यहां पर थोड़ा सा लग रहा है S I R. यहां पर ये आ गया हमारा माइनस आई लग रहा है, मतलब यहाँ पे कम से कम रेजोनेंस तो है। यहाँ पर क्या लग रहा है, माइनस are minus आई लग रहा है, यहाँ भी रेजोनेंस है। यहाँ भी आप देख सकते हो इसका लग ही रहा है overall minus I minus R, तो यहाँ भी कम से कम रेजोनेंस तो है ही।
मतलब हम ये बोले कि सर इफेक्ट का मतलब यह है कि ये लोन पेयर, ये दो दो बल्कि ग्रुप है, यहाँ पे एम ई एम ई लगे हुए हैं, इनके बीच रिपल्सन हुआ, रिपल्सन के कारण नाइट्रोजन के लोन पेयर के डिलोकलाइज होने की टेंडेंसी कम हो गई।
बिल्कुल।
ये लो, इसका लोन पेयर डिलोकलाइज ना के बराबर हो रहा है, मतलब हो भी रहा है तो बहुत कम एक्सटेंट के साथ हो रहा है।
बिल्कुल बहुत कम एक्सटेंट के साथ
तो इस कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड में ओनली और ओनली सिंगल बॉन्ड करेक्टर रहना है, क्योंकि रेजोनेंस हो ही रहा है, है ना।
सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा रहेगा, कहने का मतलब ये है।
तो यहाँ पे इसमें सिंगल बॉन्ड करेक्टर है, इसमें रेजोनेंस हो रहा है तो डबल बॉन्ड करेक्टर आ रहे हैं, इसमें भी डबल बॉन्ड करेक्टर आ रहे हैं, इसमें भी डबल बॉन्ड करेक्टर आ रहे हैं, और सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ ज्यादा होती है, तो इसका मतलब bond length, maximum bond length तो इस वी की आने वाली है।
बिल्कुल आ बिल्कुल। जी
अब यहां डबल बॉन्ड आ रहा है, अब एन ओ टू का माइनस लग रहा है, यहां माइनस are लग रहा है, तो ये रेजोनेंस नीचे की तरफ इसको क्या करेगा, विड्रॉ करेगा, तो यहां डबल बॉन्ड करेक्टर ज्यादा आएंगे, यहां और ज्यादा विड्रॉ करेगा, इस रिंग के थ्रू आएगा, इस रिंग के थ्रू आएगा, मतलब यहां जब डबल बॉन्ड आएगा तो वो यहां आके वापस जब तक जाएगा तो डबल बॉन्ड के एग्जिस्टेंस टाइम बढ़ गया है, डबल बॉन्ड का एग्जिस्टेंस टाइम यहाँ पे मैक्सिमम है, तो बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज्यादा है, बॉन्ड लेंथ सबसे कम हो गई,
बिल्कुल। बिल्कुल इस रिंग के थ्रू आएगा। बिल्कुल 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 बिल्कुल। आप ऐसे भी कह सकते हो, जैसे यहाँ पे लिखा है ना रेजोनेंस, अब आप कह सकते हो कि यहाँ रेजोनेंस इसमें है, इतने में ही है ना बस, ये तो लगेगा नहीं, इसमें रेजोनेंस यहां से लेके यहां तक है, इसमें रेजोनेंस यहां तक आएगा, तो ज्यादा रेजोनेंस है तो bond length of single bond, क्यों सर?
यहां से यहां तक है। जितना ज्यादा रेजोनेंस, डबल बॉन्ड का एग्जिस्टेंस टाइम उतना ही ज्यादा बढ़ जाएगा, बॉन्ड लेंथ उतनी ही कम हो जाएगी, ठीक है।
बिल्कुल जी
तो फिर ये आ जाएगा, उसके बाद एक्स आ जाएगा, उसके बाद वाई और उसके बाद Z.
ठीक है।
Answer. Next, the correct decreasing order of basic strength of the following compound, ठीक है।
hmm वही है डोनेटिंग एबिलिटी। अब आप देख लो
तो ये इसके हम बोल रहे हैं generally negative charges species more basic, charges are more basic.
more basic,
अब जैसे इसमें ये है आपके पास, ये है C H three N H minus है, C H three O minus है, इसका एसिड बनाओ C H three N H two, इसका एसिड बनाओ C H three O H। अभी पीछे एक लाइन बोली थी, स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेटेड बेस वीक होता है, एसिडिटी ऑर्डर ये होता है क्योंकि O H bond में पोलरिटी ज्यादा होती है, एसिडिटी ऑर्डर है तो बेसिसिटी ऑर्डर ये होगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
N H minus strong base है comparative to C H three O minus.
oh my,
ऐसा ऑप्शन अगर आप चेक करोगे तो ऐसा ऑप्शन यहां पे आ रहा है,
तो वो सिर्फ आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से भी चेक कर सकते हो वैसे कि आप ये नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा आती है, आसानी से कम होल्ड करेगा इलेक्ट्रॉन को, ऑक्सीजन इजीली ड्रॉप कर देगा।
इजीली ड्रॉप कर देगा।
डायरेक्ट भी लगा सकते हो आप चाहे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंसेप्ट से, same उसी तरह
और यहां पे ये C H three N H two lone pair oxygen, ये सेम इसी कंसेप्ट से, तो आंसर चला जाएगा second.
बिल्कुल।
Next, arrange the following conjugated base according to their stability.
Again the
मतलब आ, कुछ नहीं बोला, आपको कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी चेक करनी है, तो stability
stability
of carbanion directly proportional to minus R minus H minus I simple plus I plus H और सबसे लीस्ट प्लस are. तो यहां पे इसका माइनस आई लग रहा है, तीन क्लोरीन का माइनस आई लग रहा है, थ्री टाइम्स माइनस आई लग रहा है, यहाँ पे तीन क्लोरीन का माइनस आई लग रहा है, यहाँ पे दो क्लोरीन का माइनस आई लग रहा है, और यहाँ पे ओ सी एच थ्री का माइनस आई लग रहा है, और यहाँ पे सी एच थ्री का प्लस आई लग रहा है।
माइनस आई लगा,
तो माइनस वाला ज्यादा स्टेबल होगा, यहां भी तीन का और यहां भी तीन का, बट फ्लोरीन की पावर ज्यादा है क्योंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो मोस्ट स्टेबल पी आएगा, उसके बाद क्यू आएगा, और उसके बाद यहां दो का है, यहां एक का है, उसके बाद आर आएगा, उसके बाद एस आएगा, और सबसे लीस्ट स्टेबल कौन आ जाएगा, टी आ जाएगा। ठीक है, तो आंसर इसी कंसेप्ट पे अगर आंसर जाएगा तो P Q R S T third is correct answer.
ठीक।
Next, how many compounds show hyperconjugation?
तो जैसा बताया सर ने, हाइपर कॉन्जुगेशन किसमें देखना है, फ्री रेडिकल, एल्कीन और कार्बोकेटाइन में, और जिसके पास कम से कम at least one alpha hydrogen हो वो हाइपर कॉन्जुगेशन शो करते हैं। तो देखो बिल्कुल ये बी तो वैसे ही कट गया, पहले तो देखो कार्बेनायन है, अब यहां से चेक कर लो आप, देखो यहां कार्बोकेटाइन, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितना है, alpha hydrogen is equal to two.
वही तीन कंडीशन है, To,
Alkene show करता है, again there is a four alpha hydrogen, तो ये भी शो करेगा। यहां देखो फ्री रेडिकल है, there is two alpha hydrogen, ये भी शो करेगा। यहां से देख लो, यहां पे इसको थोड़ा ओपन करना चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो, C H two C H three alpha hydrogen, यहां भी कितना हो जाएगा टू। तो जिसके जिसके पास वो एल्कीन, वो कार्बोकेटाइन, वो फ्री रेडिकल जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन है वो हाइपर कॉन्जुगेशन शो कर सकते हैं।
मतलब सिंपल सा कंसेप्ट है। तीन चीज मैंने आपको बताई है कि पाई एंटी बॉन्डिंग के साथ कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हो अल्फा, कार्बोकेटाइन के साथ कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हो अल्फा, फ्री रेडिकल के साथ कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हो अल्फा। तो डबल बॉन्ड जैसे यहां डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में आ गया, वहां आ गया, ये कार्बोकेटाइन के रिस्पेक्ट में, फ्री रेडिकल के रिस्पेक्ट में आ गया। ठीक है, नेक्स्ट,
ठीक। The positive charge of carbocation can be delocalized over how many oxygen? देखिए इसमें क्या है, जैसे कार्बोकेटाइन है, अब इसके रिस्पेक्ट में आप ऐसे भी देख सकते हो, इसके रिस्पेक्ट में ये किस पोजीशन पे है, ऑर्थो पर, मतलब ये इसके साथ इन्वॉल्व होगा।
मतलब इसको रेजोनेंस से हम रिप्रेजेंट कर देते हैं, है ना।
कर बना बनाना चाहिए बना
देखो ये यहां से यहां आया, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, ये यहां, तो इस ऑप्शन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया।
पॉजिटिव चार्ज आया। अब इसका देख लो, इसके रिस्पेक्ट में ये मेटा पे है, हाँ
इसमें भी देखो ये ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, इस पे भी पॉजिटिव आ गया।
इस पर भी आ जाएगा। अब इस पे आएगा, इस पे आएगा नहीं, इस पे भी नहीं आएगा,
इस पे तो आएगा नहीं, इस पे ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, तो पॉजिटिव चार्ज यही रह गया, इस पे आया नहीं, तो केवल कितने पे डिलोकलाइज हुआ है, टू पे डिलोकलाइज हुआ है।
हाँ टू,
तो ये था GOC फर्स्ट का पार्ट, जिसमें एकदम बेसिक और नॉर्मल क्वेश्चन ये। GOC सेकंड में थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, थोड़े से लेवल अच्छा रहेगा।
बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन, हाँ बिल्कुल,
होपफुली सभी ने एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर GOC सेकंड में। ठीक है बेटा, thank you.
thank you very much.